और बिहार जार्खन में इंदनोर राजनीता छुपा छुपी का खेल खेल रहे हैं। अब जार्खन में CM का चहरा बदलने के बाद वदायकों का टूर पूरी तरह खत्म भी नहीं हुआ था। कि बिहार में भी फ्लोर टेस्ट से बेले कॉंग्रिस वदायकों को हैदराबाद भेज दिया गया ताकि कोई उनकी बोली नहीं लगा सके और फ्लोर टेस्ट के दिन कॉंग्रिस पूरी तरह से एक जूट रहे। जार्खन के विधायकों के हैदराबाद टूर के बाद अब बिहार कॉंग्रिस के विधायकों का हैदराबाद टूर शुरू हो गया है। गरण में यूं तो आजड़ी फिर्सी सबसे बड़ा विरूधी दल है। लेकिन फ्लोर टेस्ट से पहले सबसे ज्यादा टेंशन में कॉंग्रिस है। 19 विधायकों वाली कॉंग्रेस को इस बात का डर्ड सता रहा है कि कहीं उनके विधायक फ्लोटेस से पहले तूटना जाए। ऐसे में जार्खन की तर्ज पर बिहार कॉंग्रेस के विधायकों को भी हैदरबाद शिफ्ट किया जा रहा है। कॉंग्रिस विधायकों को हैदरबाद के बाहरी लाकी इब्राहिम पत्नम इस्थत एक रिजॉर्ट में रखा जाएगा बीज़ेपी नेता और डिप्टेसियम विजय सिनहा ने कहा है कि कॉंग्रिस अपने विधायकों के साथ बंद्वा मजदूर जैसा वेवहार करना चाहती है जो जनादेश का अपमान है बले ही विजय सिनहा कुछ भी कहें लेकिन कॉंग्रिस सारा कमान को अपने विधायकों की तूटने का डर है ऐसे में पार्टी कोई रिस्क नहीं लेना चाहती लेहाजा विधायकों को फ्लोट डेस्ट से पहले तक बहार के बाहर ही रखीगी और सीधे टेस्टिंग के दिन ही इनकी बहार में लांचिंग करानी का फ्लान है ताकि जूट होकर कॉंग्रिस के सभी विधायक अंडिय की सरकार के खिलाव वोट कर सके लेकिन कॉंग्रिस के इस फ्वैस्टे पर डेपड़े सेम समराट चोधरी ने निशाना साधा है दावा क्या है कि हमारे पास पूर्ण बहुमत है और ऐसे में कॉंग्रिस को डरने की जरूरत नहीं है तब तो जानेंगे कि विकास क्या होता है को बहुमत साबित करनी है न्यूजीटिन के लिए दिल्ली से मितेश्टिंग के रपा और बियार कॉंग्रिस में तूट के डर को आप समझे बारा फ़रवरी को बियार में एंडिय सरकार का फ्लोर टेस्ट है कॉंग्रिस को अपने विधायकों के तूटने का डर सता रहा है संभावट तूट से बचने के लिए कॉंग्रिस ने रणनीती बनाई है विधायकों को सीधे दिल्ली से हैदराबाद भेज दिया गया है 19 में से 16 विधायक फिलाल हैदराबाद के हैं कहा ये जा रहाएगे फ्लोर टेस्ट के दिन ही ये बिहार आएंगे शनिवार की बैठक में हैदराबाद शिफ्ट करनी पर सहवती बनी 28 जनवरी को बिहार में नई सरकार बनी है नितीश कुमार ने आरजडी कॉंग्रिस का दामन छोड़ा नितीश कुमार अब बीजेपी के साथ है पुर्णिया में कम विदायकों के पहुंचने पर बैठक टाल दी गई थी जिसके बाद पार्टी में तूट की आश्रंका बढ़ती चली गई अब देखने वाली बात होगी कि ये जो आश्रंका है ये जो संभावना जताई जा रही है क्या वाकई ये सच साबित होती है या फिर जो नया रुक अक्तियार किया गया है कॉंग्रिस के तमाम विदायकों को बाहर भीजा जा रहा है क्या इससे फाइदा मिलता है या नहीं ये भी देखने वाली बात होगी